Internal check, internal check हमने पढ़ा था कि <coughs> ऐसा चेकिंग सिस्टम बिठा दिया जाए कि एक बंदे का काम दूसरा बंदा चेक कर ले और गलतियाँ, गलतियाँ हो ही ना, गलतियाँ अंदर अंदर ही गलतियाँ ठीक हो जाएँ। ठीक है, ऐसा नहीं है कि उसको चेक करने साल के एंड में पता चल रहा है कि भैया गलतियाँ हुई हैं इतनी सारी, इतने फ्रॉड हुए हैं, ये देखो अटेंडेंस में इतना फ्रॉड हुआ है, ये देखो परचेस किया था पचास हज़ार का माल, <coughs> ऑर्डर दिया था पचास हज़ार का माल का, इसने दे दिया साठ हज़ार में, महँगा खरीद लिया। ठीक है, तो इंटरनल चेक में क्या होता है कि एक दूसरे का काम चेक हो जाए और आपको बाद में दिक्कत ना आए, और उसी टाइम जब वो ट्रांजेक्शन चल रही है, ट्रांजेक्शन हो रही है, कोई इवेंट हो रहा है, उसी टाइम चेक होके वो चीज़ ट्रांजेक्शन अपने आप ठीक हो जाए। अब देखो पढ़ के देखते हैं इसको। Internal check may be defined as arrangement of accounting routine that error and fraud automatically prevented. ऐसा अकाउंटिंग रूटीन बना दो कि जो एरर है, एरर और फ्रॉड है, वो ऑटोमेटिकली प्रिवेंट हो जाए। ठीक है दोस्त, नेक्स्ट पॉइंट पढ़ते हैं। A system of internal check is an arrangement of staff duty. Staff duty को ऐसे लगाओ जहाँ पर one person is allowed to carry through and record every respect of transaction so that without collision between two more, two or more person, fraud prevented at the same time, possibility of errors are reduced <coughs> to minimum. देखो ऐसा सिस्टम बनाओ, ऐसा प्रोसेस बनाओ जहाँ पर किसी एक बंदे को स्टार्ट, स्टार्टिंग से लेके एंड तक का काम ना दिया जाए। ठीक है <coughs> सर, ये क्या मतलब हुआ, समझ नहीं आया। हमने प्रोक्योरमेंट वाला एग्जांपल लिया था ना कि एक बंदा तो सिर्फ मार्केट में ढूंढेगा कि कंप्यूटर कितने रुपए का मिल रहा है जी, जी कोई बंदा दे रहा पचास का, कोई दे रहा साठ का, कोई दे रहा सत्तर का, तो वो ढूंढ ढांड के लिए आया कि ये पचास वाला बंदा बढ़िया है, इसका कंप्यूटर भी बढ़िया है और, अ, रेट भी बढ़िया है, वो तो लेके आ गया। अब उसका सीनियर चेक करेगा ना उस चीज़ को। अगर उसी के हाथ में होता रेट को चेक करना भी, वेंडर को चेक करना भी, सेलर को चेक करना, वेंडर को चेक करना, मार्केट को चेक करना, कंप्यूटर को चेक करना, ये सारी चीज़ें उसे हो और वो ऑर्डर भी वही दे दे, उसकी पेमेंट भी वही कर दे, तो ऐसा होगा तो फ्रॉड के चांसेस बढ़ जाएँगे। मान लो मेरे हाथ में है, कंपनी में मैं हूँ एम्प्लॉय, मेरे हाथ में है प्रोक्योरमेंट डिपार्टमेंट, ठीक है, और मैं क्या करता हूँ, <coughs> मैं ही खरीदूँगा, मैं ही सब, मैं ही मार्केट में जाकर देखूँगा कि कंप्यूटर मेरे को भेज दिया कंप्यूटर लेने, सिंपल सा एग्जांपल लो, मेरे को भेज दिया कंप्यूटर लाने, बोले और पैसा दे दिए, कार्ड दे दिया अपना कंपनी का कि जा भाई तो पचास कंप्यूटर लेके आ। अब सारी चीज़ मेरे को दे देंगे तो मैं क्या करूँगा, मैं क्या करूँगा कि यार उठा लूँगा सस्ते सस्ते कंप्यूटर और दिखा दूँगा कि हाँ मैंने तो इतने लाखों के कंप्यूटर लिए हैं। <coughs> तो इसीलिए ऑर्गेनाइजेशन में क्या होता है, देखो इसमें एक पॉइंट और बढ़ा देता हूँ मैं, आप समझ जाओगे एग्जाम्पल में। इसने चेक किया मार्केट में कि कौन सा बंदा सही है, इसने एम्प्लॉय ने, और ये मान लो मैनेजर, प्रोक्योरमेंट डिपार्टमेंट का मैनेजर, इसने कहा कि हाँ भाई इस वाले सेलर से लिया पचास कंप्यूटर, इसने अप्रूव कर दिया। अब इसके अप्रूवल के बाद ना ये भेजेगा किसको, ये भेजेगा फाइनेंस डिपार्टमेंट को, जो पेमेंट करने वाले डिपार्टमेंट होगा। उससे क्या बोलेगा कि देखो भैया ये कोटेशन है, हम पचास कंप्यूटर मंगा रहे हैं, आप पेमेंट करवा दो जी आगे से, ठीक है। तो देखो चेक किया इसने, सॉरी ढूंढा इसने, चेक किया मैनेजर ने, और पेमेंट किसने करवाई, तीसरे स्टेप है फाइनेंस डिपार्टमेंट ने। सबने अपना काम अलग अलग किया। तो इससे क्या होता है, इससे फ्रॉड नहीं होता कंपनी में, ऑटोमेटिकली एक दूसरे का काम चेक हो गया, ठीक है, और पेमेंट भी हो गई। तो ये चीज़ें बोल रहा है कि एक पर्सन के हाथ में सारी जिम्मेदारी मत दे दो एक प्रोसेस की, उसको बांट के रखो। <coughs> ठीक है दोस्त, इसके ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं जी, एरर और फ्रॉड के चांसेस कम हो जाते हैं, मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ कैश, भाई अगर उसी के बंदे को दे देते एक ही काम, खरीदने का काम कंप्यूटर एक ही बंदे को, तो वो उसमें घपला कर सकता था कैश में, ठीक है, या फिर वो चार कंप्यूटर एक्स्ट्रा खरीद लेता और अपने घर ले जाता, गुड्स में घपला कर देता। ड्यूटी को एलोकेट करना, रिस्पॉन्सिबिलिटी लगाना सबकी, to ensure accurate record, recording सबसे हो नहीं रही, हो रही है कि नहीं हो रही। अब इसमें फाइनेंस डिपार्टमेंट ने परचेस कर लिया, अब अकाउंटिंग डिपार्टमेंट क्या करेगी, इसकी एंट्री कर देगी, ठीक है, एंट्री कर देगी ना एसेट की, फिक्स एसेट टू बैंक। तो ये चौथा बंदा हो गया काम करने वाला, ठीक है। फाइनेंस डिपार्टमेंट ने पेमेंट कर दी, फिर अकाउंटिंग डिपार्टमेंट ने एंट्री कर दी, finance account debit to bank. देखो एक चीज हुई है, सिर्फ खरीदा है कंप्यूटर, और देखो कितने सारी चीजें हो गई। बड़ी कंपनियों में ऐसे ही होता है दोस्त, आप सोच रहे हो ना कि परचेज ही तो करना था लैप कंप्यूटर, ऐसा नहीं होता। देखो कितने लोगों ने काम किया एक ट्रांजेक्शन में, तो एंट्री किसी और ने कर दी, ठीक है, पांचवें चौथे बंदे ने।
ठीक है। Last, to enhance the efficiency. अब सब कुछ कंट्रोल्ड में रहेगा, एक का काम दूसरा बंदा चेक करेगा तो एफिशिएंसी तो बढ़ेगी ना, काम टाइम पे हो जाएगा ना, जल्दी से हो जाएगा काम, बस यही है। Next point, advantages of internal check. भैया फ़ायदा क्या होता है इंटरनल चेक करने का? इंटरनल चेक लगाने का फ़ायदा क्या होता है? वर्क डिवाइड करने में आसानी रहती है, किसको कितना काम देना है। जिस बंदे को मार्केट की नॉलेज है तो उसे देंगे कि भैया तो सर्च करके आ, कंप्यूटर कितने मिल रहा है, कौन सा कंप्यूटर बढ़िया है, कितने मिल रहा है, सस्ता से सस्ता कौन बंदा दे सकता है। रिस्पॉन्सिबिलिटी फिक्स करने में आसानी रहती है, ठीक है, कि इसको मैनेजर का काम देना है, चेक करने का काम इसको देना है, और मेन काम करने का काम इसको देना है, और रिकॉर्डिंग करने का काम यानी बुक में एंट्री, अकाउंटिंग एंट्री का काम किसको देना है। इससे फ्रॉड और एरर कम हो जाते हैं, सारा काम टाइमली हो जाता है, फ्रॉड और एरर कम हो जाते हैं, काम टाइमली हो जाता है। और इस जब इतने सारे चेक लगा लिया आपने, एक का काम दूसरा बंदा चेक कर रहा है, तो जो बुक्स ऑफ अकाउंट बनेंगी, जो एंट्री आएंगी, बैलेंस शीट पीएनएल बनेगा, उस पर रिलायबिलिटी बढ़ जाएगी, भरोसा बढ़ जाएगा। ठीक है, ये फ़ायदे हो गए। अब नुकसान क्या होता है? Similar to internal control, internal check लगाना भी एक्सपेंसिव होता है ना भाई। एक काम में आप दो लोग लगा रहे हो और एक काम में आप चार लोग लगा रहे हो, तो एक्सपेंसिव तो हो गया ना। ठीक है। दूसरा, कंप्लेंसी अमंग्स ऑफिशियल्स। देखो होता क्या है, कई बार <coughs> अब आपको सेंटेंस समझ में आएगा नहीं, इसको इजी वे में समझ लेते हैं। चलो क्या लिखा है, managers in charge of the control function may become lax thinking that lax thinking that nothing can go wrong. जो अपर लेवल पर बंदा बैठा है प्रोक्योरमेंट में, यानी परचेज डिपार्टमेंट में जब मैनेजर लेवल पे बंदा बैठा है, मैनेजर के नीचे होगा टीम लीड, टीम लीड के नीचे होगा एनालिस्ट या फिर एम्प्लॉय, कुछ भी बोल लो आप, उसके आ, वो बहुत सारे होंगे एम्प्लॉय, चार एम्प्लॉय, उसके ऊपर टीम लीड, उसके ऊपर मैनेजर, उसके ऊपर डायरेक्टर भी होता है वैसे तो, बट अभी के लिए इतना समझो। तो होता क्या है, कई बार जो काम मैनेजर के हाथ में है, ठीक है, तीन लोग हो गए ना, एम्प्लॉय, टीम लीड और मैनेजर, जो काम मैनेजर के हाथ में है वहाँ पे इंटरनल चेक करना वो मुश्किल है। मैंने वही अगेन मैनेजर ही अगर मिला हुआ है तब क्या कर लोगे जी, तो फंस गए आप, अब तो फ्रॉड होएगा ही होगा, पचास की चीज़ पाँच सौ में आएगी आएगी, तो चेक करना वहाँ मुश्किल हो जाता है।
क्या है, risky for auditor, auditor likely to avoid detail checking, however he remains liable for negligence case does not have the proper compliance and substantive procedure. <clears throat> देखो दोस्त क्या कह रहा है, <clears throat> ये भी थोड़ा सा आपको कॉम्प्लिकेटेड लग रहा होगा। अब इसमें ऑडिटर को भी रिस्क होता है। अब ऑडिटर क्या करता है, मैं स्टार्टिंग से बताता आया हूँ, वो एक एक डॉक्यूमेंट एक एक एंट्री तो चेक करता नहीं है। <clears throat> तो होता क्या, अगर कहीं बीच में गड़बड़ी हो गई तो ऑडिटर भी लायबल होगा, यानी ऑडिटर को भी नेग्लिजेंट माना जाएगा कि तूने गलती की है। देखो बहुत अच्छा पॉइंट है, पूरा सुनना। आप कहोगे सर आपने तो लास्ट क्लास में पढ़ाया था auditor is watch dog not a blood hound, ठीक है, लेकिन मैंने उसमें एक पॉइंट बोला था कि अगर ऑडिटर को, ऑडिटर ने काम ढंग से नहीं किया, कल को ये साबित हो गया कि इसने सेल्स चेक ही नहीं करी, इसने परचेस चेक ही नहीं करी और परचेस में गड़बड़ी है, तब ऑडिटर नेग्लिजेंट माना जाएगा। लेकिन अगर उसने परचेस चेक की, उसने सबको देखा कि सब कुछ ठीक है, जो डॉक्यूमेंट उसके पास आए उस हिसाब से सब ठीक है, उसके बाद भी गलतियाँ नहीं ढूंढ पाया, तब उसकी गलती नहीं मानी जाएगी। <coughs> तो यहाँ पे ये देखा जाएगा कि ऑडिटर ने बिल्स चेक किए, पचास हज़ार के कंप्यूटर, हाँ, पचास हज़ार रुपये का एक कंप्यूटर था, पचास कंप्यूटर मंगाए थे, तो उसका बिल ढंग से क-, ऑडिटर ने देखा कि हाँ भाई ये वाला कंप्यूटर लगभग लगभग इतने का ही आता होगा, ठीक है, आई फाइव जनरेशन, फिफ्थ या सिक्स जनरेशन का कंप्यूटर मेरे को पचास साठ हज़ार में ही आ जाएगा, क्या ये चीज़ इसने चेक की? <coughs> ठीक है, तो ये बोल रहा है कई बार ऑडिटर को भी रिस्क होता है, वो क्या करता है कई बार कहता है कि ऊपर ऊपर से निकाल देता है बिल, तो ये भी देखा जाएगा उसने अपना काम ढंग से किया कि नहीं किया। ऑल्दो इसमें आप पहले दो पॉइंट भी लिख दोगे ना तो भी आपका काम चल जाएगा, एक्सप्लेन अच्छे से करोगे। अब देखो इंटरनल कंट्रोल इंटरनल चेक, इसका डिफरेंस भी इंपॉर्टेंट है, ये आता है, ठीक है, पेपर में इंपॉर्टेंट है। मीनिंग मतलब क्या है, इंटरनल कंट्रोल मैंने बताया था ओवरऑल एक पॉलिसी बनाई जाती है, कंट्रोल बनाया जाता है, रूल्स बनाए जाते हैं ऑर्गेनाइजेशन में, ठीक है, पूरी कंपनी में, ये चीज़ ऐसे हो गई, ये चीज़ में ये दिक्कत नहीं होनी चाहिए, इसमें ये दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है, सारे एम्प्लॉय टाइम पे आना चाहिए, प्रोक्योरमेंट परचेज में करते टाइम बिल हमारे पास होना चाहिए, हमारे पास कोटेशन की कॉपी होनी चाहिए। कोटेशन समझते हो ना, <coughs> दस लोगों से हमने कोटेशन मंगाई, <coughs> हमने बोला कि तू कितने में देगा, तू कितने में देगा, तू कितने में देगा कंप्यूटर, वो कोटेशन हो गई। तो ये सब ओवरऑल जो स्ट-, आ, क्या बोलते हैं, कंट्रोल्स लगाते हैं, रूल्स लगाते हैं, पॉलिसी बनाते हैं, वो होता है इंटरनल कंट्रोल। <coughs> और उसमें से किसी एक चीज़ को चेक करना, एक से दूसरा बंदा, एक बंदे का दूसरा बंदे को चेक करना, वो हो गया हमारा इंटरनल चेक।
स्कोप, इसका स्कोप ब्रॉडर है, बड़ा ओवरऑल स्कोप है ना इसका, और इसका है it's a tool of internal control, मतलब ये एक तरह से इसका एक पार्ट है। इंटरनल कंट्रोल में मैंने क्या बताया था, पंचिंग मशीन अटेंडेंस वाला, ठीक है। इंटरनल चेक क्या था कि कैमरे में चेक कर लिया उसने, ठीक है, तो एक का काम दूसरे ने चेक कर लिया, ये पूरे कंट्रोल का एक छोटा सा पार्ट है इंटरनल चेक। तीसरा flexibility, it is more flexible, it is comparatively rigid, मतलब कंट्रोल जो होता है, जो ओवरऑल कंट्रोल आप बनाते हो वो तो एक बार को आप थोड़ा बहुत चेंज चेंज वगैरह भी कर सकते हो, ठीक है। <coughs> आप बोल सकते हो कि यार चल नौ बजे की जगह नौ दस पे आ गया, कोई बात नहीं, ठीक है। लेकिन अगर आपने बोल दिया कि उस एम्प्लॉय को कि इसका ना एक बंदे को लगा दिया, खड़ा कर दिया कि तू ना चेक करता रहिए, अगर ये दस मिनट भी लेट आया ना तो उसको अटेंडेंस, इसकी ना सैलरी हाफ कर देंगे हम। कहने का मतलब ये है कि इसमें आप इंटरनल कंट्रोल में थोड़े बहुत चेंजेस कर सकते हो, इसमें आप उतने चेंजेस नहीं कर सकते। एक बंदे को बोल दिया कि अगर इसने गलती करी, चाहे उस बेचारे ने जानबूझ के ना करा हो, ये तो बोल देगा कि इसकी गलती है जी, जो दूसरा बंदा चेक करने वाला है वो तो बोल देगा गलती है, वो तो फंस गया बेचारा, चाहे उसने जानबूझ के ना किया हो। तो ये थोड़ा सा रिजिड है, यानी इसमें चेंजेस के चांसेस कम होते हैं। ऑब्जेक्टिव, इसमें क्या है, safeguarding of asset, check accuracy, record, मोटे मोटे तौर पे जो चीज़ें होती हैं कि सब कुछ सुचारू रूप से चल रहा है, एक्यूरेट है, गलतियां तो नहीं है, पॉलिसी सही से काम कर रही है, ये सब आ गया इसमें। इसमें क्या आ गया, ये करता है सिर्फ एरर को और फ्रॉड को डिटेक्ट करने में। एक बंदे का काम दूसरा बंदा चेक कर रहा है तो गलतियां तो चेक करेगा, ये तो चेक करेगा कि फ्रॉड हुआ है कि नहीं हुआ, ठीक है दोस्त।